ओम श्री परमात्मने नमः। ओम श्री गुरुभ्यो नमः। ओम श्री ऋषिभ्यो नमः। सर्वेभ्यो नमो नमः। देववाणी संस्कृतम ई गुरुकुलम प्रति भवतां सर्वेषां हार्दं स्वागतम। आइए मित्रों, लघु सिद्धांत कौमुदी की कक्षा में आज हम कुछ हल संधि के सूत्रों को आचार्य वरदराज महाराज जी के अनुसार पढ़ेंगे। गत कक्षा में मैंने आपको एक सूत्र पढ़ाया था, गणोह कुक शरी, और उस पर ही वार्तिक भी था, चयो द्वितीयाः शरी पौष्कर शादेरिति वाच्यम। ये वार्तिक था, हमने स्पष्ट रूप से पढ़ लिया था, एकदम लिख करके मैंने आपको उदाहरण समझा दिए थे। अब उससे आगे लघु सिद्धांत कौमुदी की सूत्र संख्या छियासी में आचार्य वरदराज महाराज जी महर्षि पाणिनि के सूत्र को लेकर के कहते हैं, डाहसी धुट, आठवें अध्याय के तीसरे पाद का उनतीसवां सूत्र है। पदच्छेद देखिएगा, डाह पंचमी विभक्ति एक वचनांतम, सी सप्तमी विभक्ति एक वचनांतम, धुट प्रथमा विभक्ति एक वचनांतम। अब इसमें ऊपर से हे मपरे वा से वा की अनुवृत्ति आती है। अब आचार्य वरदराज महाराज जी के अनुसार अर्थ को देखते हैं। सरल सूत्र है, छोटा सा सूत्र है। डात परस्य सस्य धुड वा षट् संतः षट् संतः, ये उदाहरण है इसके दो। आइएगा, कहते हैं ड से परे सस्य माने दंत्य सकार है उसको धुट माने धुट आगम वा माने विकल्प से होता है। ठीक है, सरल है, कोई परेशानी नहीं है। अब हमको ये थोड़ी सी समझने वाली बात है, समझ में आ जाए तो अच्छी बात है, नहीं तो आप सरल ढंग से अर्थ समझ लेना जो मैंने बता दिया। जब सूत्रों में कहीं पंचमी निर्देश भी होता है और सप्तमी निर्देश भी होता है, पंचमी जहाँ पर लगाई जाती है, जिस पद में लगाई जाती है, वहाँ पर एक सूत्र आचार्य पाणिनि जी के झट से आ जाते हैं। कौन सा? तस्मादित्युत्तरस्य। ये हमने पूर्व में पढ़ा दिया आपको कि जिस पद में, मान जिस सूत्र के जिस पद में पंचमी विभक्ति से निर्देश किया गया है तो उससे उत्तर को काम होता है, उससे अव्यवहित उत्तर को काम होता है। अच्छा जी, यहाँ पंचमी लगी है, लगी है पंचमी <laughs> तो ड से अव्यवहित उत्तर को काम होना चाहिए। अच्छा जी, एक विभक्ति और है यहाँ पर, ये सप्तमी। सप्तमी का भी आचार्य पाणिनि जी ने बतला दिया है और हमने सूत्र भी पढ़ा दिया है। तस्मिन्निति निर्दिष्टे पूर्वस्य, कि सूत्र में कोई भी पद यदि सप्तमी विभक्ति से निर्दिष्ट है तो उससे अव्यवहित पूर्व को काम होता है। अब ये क्या हुआ, यहाँ पंचमी ने कह दिया कि अव्यवहित उत्तर को काम होता है, सप्तमी वाले सूत्र ने कह दिया कि अव्यवहित पूर्व को काम होता है। तो किसको होता है जी? दोनों की टक्कर हो गई जी, टक्कर हो गई। <laughs> ये बोल रहा है जी उत्तर को होगा अव्यवहित, और ये बोल रहा है कि पूर्व को होगा। आप थोड़ी देर के लिए ऐसा मान लीजिएगा, इधर ड है ये और इसमें इधर स है, ठीक है। अब ये पद कहता है कि इससे उत्तर अव्यवहित को काम होगा, जो भी धुटा आदि, और ये कहता है सप्तम्यंत वाला कि भाई सप्तमी हमारे में लगी है इसलिए हमारे सूत्र हैं तस्मिन्निति निर्दिष्टे पूर्वस्य अव्यवहित पूर्व को काम होगा। तो दोनों की टक्कर हो गई जी, दोनों की टक्कर हो गई जी, आपस में भिड़ गए। <laughs> किसको ये कह रहा है इसको, ये कह रहा है इसको जी, बड़ी समस्या खड़ी हो गई। अब ऐसा हो गया जी, दोनों बाण चलाने लगे भाई, तो इस प्रकार से तो किसी को नहीं होगा जी, दोनों लड़ते रहेंगे और दोनों लड़ते रहेंगे तो शब्द रूप बनेगा ही नहीं जो बनाना चाह रहे हैं, और ये सूत्र व्यर्थ हो जाएगा। तो इस दशा में <laughs> जहाँ पर इस प्रकार के आपस में विवाद उत्पन्न हो जाता है, वहाँ पर पंचमी और सप्तमी के कारण से विवाद उत्पन्न हो जाता है, तो उसका फैसला करने के लिए, निर्णय करने के लिए हमारे वैयाकरणों ने एक परिभाषा बना दी है। उभय निर्देशे पंचमी निर्देशो बलियान, कि भाई देखो कहीं पर दोनों का ही निर्देश आ जाए, पंचमी का और सप्तमी का, तो उसमें पंचमी निर्देशो बलियान। पंचमी विभक्ति से जो निर्दिष्ट पद है जी, उसको बलवान मानना चाहिए। उसकी पहले चलेगी, सप्तमी वाला रुक जाएगा थोड़े समय के लिए। तो पंचमी किसमें है जी? इसमें है। तो ये बलवान बन गए। इनकी सपोर्ट में आ गए आचार्य लोग। <laughs> आचार्य लोग इनकी सपोर्ट में आ गए तो इन्होंने कहा भाई जी, अब हम करेंगे पहले, बाद में तुम्हें होना हो तो हो जाना। तो अब क्या होगा? अब होगा डह से उत्तर अव्यवहित स को धुट आगम होगा। तो यही आचार्य वरदराज महाराज जी ने कहा, डात परस्य सस्य धुडबा। <laughs> विकल्प करके धुड हो जाएगा। अब इनकी नहीं चलेगी जी, ये कमज़ोर पड़ गए जी। हाथ जोड़ दिए इन्होंने, भाई ठीक है, अब जब तुम्हारे पक्ष में न्यायाधीश आ गए तो मैं क्या कर सकता हूँ? तो अब इसके उदाहरण में देखते हैं, ठीक है, बहुत अच्छी परिभाषा है ये। उभय निर्देशे पंचमी निर्देशो बलियान, अर्थात जहाँ पर पंचमी और सप्तमी दोनों के निर्देश मिल जाएँ सूत्रों के पदों में तो वहाँ पर पंचमी निर्देशो बलियान, पंचमी वाला बलवान होता है। अब आइएगा उदाहरण में घटाते हैं। हमारे पास में उदाहरण है, देखिएगा ऐसा शब्द है शश संतः। तो अब हम यहाँ से चलते हैं। तो यहाँ पर झलाम जशो अंत्य महाराज जी आए, उन्होंने कहा भाई जश हो, जल को जश हो, तो इसको जश होगा, स्थानीय अंतरतमः आदि लगा करके इसको हो जाएगा श ड, ड हो जाएगा, ठीक है, जश, क्योंकि ये ट वर्ग के समान स्थान वाला है, ऋतुरसा मूर्धन्याः, और ये आगे संतः है। अब देखिएगा ड है, ड से परे स है, तो इस सूत्र ने कहा ड से परे जो स है अव्यवहित, उसको धुट होता है। धुट कैसा है? धुट है आपका टित, इसकी इत संज्ञा हो जाती है हलंत्यम देशे अजनुनासिक इत, तो क्या बच गया? ध, तो ये टित हो गया, ठीक है। टित होने से कहां बैठेगा? आद्यंतौ टकितौ, कहते हैं जी टित आगम तो जिसको कहा जाता है उसके पूर्व में आके बैठता है। किसको कहा है जी? स को कहा है। तो यहां बैठ जाएगा ये इसके ध, ठीक है जी, और स, राइट। अब देखिएगा षड ध संतः। अब अब खरी च लगने लगा कि भाई खर के परे रहते झल को चर हो जाता है, अर्थात तो उसी वर्ग का पहला अक्षर हो जाता है। तो इसको क्या हो जाएगा? त, त हो गया, और इसमें स, स मिला दीजिएगा संताह, और इधर श ड ऐसा है तो अब इसको भी खरीच लगने लगेगा। तो खरीच से इसको भी क्या हो गया? ट। क्योंकि ये भी झल है तो ये षट संतः। और जिस पक्ष में नहीं हुआ, उस पक्ष में क्या हो जाएगा उदाहरण आपका? षट संतः। ठीक है, कोई परेशानी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर नहीं हुआ और ये ट खरीचे से हो ही जाएगा, ड को ट तो षट संतः। सूत्र बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण है। आइएगा, ये आपको हमने पूरा समझा दिया। अब आगे आचार्य वरदराज महाराज जी कहते हैं, सतासीवा सूत्र नश्च, आठवें अध्याय के तीसरे पाद का तीसवा सूत्र। नाह पंचमी विभक्ति एक वचनांतम च अव्यय पदम आइएगा, इसमें ऊपर से हेम परे वा से वा आ रहा है। डह सी धुट से सी और धुट आ रहा है और पीछे से पदस्य चले आ रहे हैं, चले आ रहे हैं। तो इसका अर्थ देखिएगा, नान्तात् परस्य सस्य धुडबा संत सह संसह। कहते हैं नकारांत पद से उत्तर, माने पद के अंत में नकार हो, उससे उत्तर जो स है दंत्य सकार, उसको विकल्प करके धुट हो जाता है। सरल है, अभी सूत्र पड़ा है वैसा ही है, केवल वहाँ पर ड था, यहाँ पर है न। तो उदाहरण देखिएगा, क्या उदाहरण है आपका? ऐसे है, सन प्लस सह। ठीक है, अब ये एक पद है, पद के अंत में न है, आगे सा आ गया। ठीक है जी, कहा नान्तात् परस्य सस्य वा धुट, नान्त पद है उससे उत्तर स है तो इसको धुट हो जाएगा। आद्यंत टकित आदि में बैठ जाएगा, आदि में बैठ जाएगा तो क्या बनेगा जी? सन और धुट का ध बचेगा केवल और साह, और फिर वही पूर्वत सूत्र खरीच, खरीच से क्या हुआ? इसको त हो गया, तो हो गया। अब इसको मिला दीजिएगा आप। सन त साह संत साह बन गया। जिस पक्ष में नहीं होगा उस पक्ष में आपके ऐसे के ऐसे ही रहेंगे ये, तो क्या बन जाएगा? संसाह बन गया जी। तो ये आपका नष्ट सूत्र भी कंप्लीट हुआ, कोई इसमें कठिन बात नहीं है, सरल है। अब तो कई बार बीच में कठिन आ जाता है, फिर सरल भी आ जाता है। अब आगे कहते हैं महर्षि पाणिनि का सूत्र लेकर के आचार्य वरदराज महाराज जी लघु सिद्धांत सूत्र संख्या अट्ठासी शीतुक आठवां अध्याय तीसरा पाद इकतीसवां सूत्र शी सप्तमी विभक्ति एक वचनांतम तुक प्रथमा विभक्ति एक वचनांतम। आनंद आ रहा है जी। इसमें भी ऊपर से हे मपरेवा से वा रहा है और नश्च से न आ रहा है, ठीक है, और पीछे पदस्य से पदस्य पदस्य चला आ रहा है। तो इसका अर्थ देखिएगा। अब कहते हैं पदांतस्य नस्य शे परे तुगवा। पदांत न न को मान पद के अंत में न है तो और आगे श है, ये शी आ गया, तो शी मन शकारे परतः क्या हो जाएगा? तुगवा, विकल्प करके तुक हो जाता है। इसके उदाहरण देखिएगा, उदाहरण इसके अधिक हैं, सूत्र छोटा है, उदाहरण अधिक हैं। संछंभुः, संचछंभुः, संशंभुः, संशंभुः, इतने उदाहरण हैं। इसमें कुछ उदाहरण तो बोलना ही बहुत कठिन है, पर इस प्रकार का दिखता है उदाहरण। तो चार उदाहरण इसके बनेंगे। आइएगा आप शुरुआत करते हैं कैसे इसके बनते हैं चार उदाहरण। अब देखिएगा शब्द क्या है, सन प्लस शंभु, ये है, राइट। अब यहां से गड्डी चलेगी, आगे पीछे का सूत्र लगा करके हमको चार उदाहरण बनाने हैं। अब देखिएगा सन है, अब ये पद है एक, ये पद है, पद के अंत में न है, इस सूत्र ने कहा पद के अंत में न है और उसके बाद में यदि श परे है तो क्या हो जाता है, न को तुक आगम हो जाता है। जो ऊपर से न आ रहा था वो षष्ठी में बदल गया, तो उसको होगा, तो शकार के परे रहते जो पूर्व में आ, न है उसको होगा, क्योंकि नश्च में जो पंचमी थी उसको इस सूत्र में षष्ठी में बदल दिया, विपरिणाम कर दिया है। इसलिए अब यहाँ पर कोई टक्कर नहीं है, पंचमी और षष्ठी सप्तमी की टक्कर नहीं है, यहाँ केवल सप्तमी है और षष्ठी है, तो षष्ठी को होता है। तो आद्यंत टकितौ के नियम से क्या है, इस न को होगा, न के कहाँ बैठेगा कि तागमंत में बैठता है जी। तो क्या बन गया, सन प्लस तुक है, तुक के क की संज्ञा हो जाती है, उ की संज्ञा हो जाती है, और तस्य लोपः, तो क्या बन गया त, और फिर ये शंभु, इतना बन गया। इस सूत्र का काम खत्म हो गया, विकल्प से कर दिया, एक पक्ष में नहीं होगा, ठीक है, जिस पक्ष में हो गया है उस पक्ष की अभी हम बात कर रहे हैं। अब देखिएगा, अब यहां पर क्या प्राप्त हुआ, अब यहां पर प्राप्त हुआ स्तोश्चुनाश्चुहु, माने श के योग में त को क्या प्राप्त हुआ, च वर्ग, तो इसको त को क्या हो जाएगा, च हो जाएगा, पहले को पहला हो जाएगा, तो इसको क्या हो गया जी, च, ठीक है। आगे ये शंभु रहेंगे। अच्छा जी, ये च हो गया, अब च का योग इस न के साथ में है, तो फिर दोबारा स्तोश्चुनाश्चु लगने लगे, लगने लगे जी, तो इस न को क्या हो जाएगा, पांचवा हो जाएगा इया, ठीक है जी। अब क्या बन गया, यहां आइएगा, यहां दिखाते हैं आपको, सं च और ये बन गया शंभु, ऐसा बन गया अभी, ठीक है। अब एक सूत्र और है, शश छोटी। शश छोटी क्या कहता है, हल से उत्तर शकार को विकल्प करके छ हो जाता है, बाद में अट परे रहते, तो शर्त घट गई जी। क्या है, ये हल है च, और उसके बाद में श है, और बाद में अ है, अट प्रत्याहार में आ गया जी, तो विकल्प करके वो महाराज जी भी लगने लगे, लगने लगे, तो क्या इसको कर दिया जी, एक पक्ष में क्या कर दिया या, और ये च और श को क्या हो गया छ, और ये ये बन गया जी, क्या बन गया, संच शंभु, ये आपका एक उदाहरण बन गया, ठीक है। और अब जब ये बन गया इतना, तो इसमें एक सूत्र और लगने लगे, एक सूत्र और लगने लगे जी, कौन से, झरो झरी सवर्णे। वो क्या कहने लगे, हल से उत्तर झर का विकल्प करके लोप हो जाता है यदि बाद में सवर्ण झर परे हो तो। तो अब इसमें ध्यान से देखिएगा। अब ये क्या है ये? हल है, हल के अंतर्गत आता है यहाँ। उसके बाद में ये झर के अंतर्गत आता है च, और छ भी झर के अंतर्गत आता है, और ये च का सवर्णी है छ, दोनों एक ही वर्ण के हैं, तुल्यास्य प्रयत्नम सवर्णम। तो झरो झरी सवर्णे महाराज जी बोले, भाई यहाँ पर भी विकल्प से लोप होगा। <laughs> झर का लोप होगा विकल्प करके तो च का लोप हो जाएगा एक पक्ष में, च का लोप हो जाएगा तो क्या बनेगा फिर? क्या बनेगा जी? सं शंभु ठीक है, संशंभु बन गया। अब कितने बन गए आपके? तीन बन गए जी, तीन बन गए। कौन से पक्ष के बने? जब इस सूत्र ने तुक कर दिया है, ये तुक पक्ष के तीन रूप बन गए हैं। तुक पक्ष में भी क्या है, एक बार शश छोटी लग गया और एक बार लग गया जी झरो झरी सवर्णे। तो आपके ये तीन उदाहरण सिद्ध हो गए। ठीक है, अब हम जिस पक्ष में तुक भी विकल्प से है ये तो नहीं करते हैं तुक, इस तुक को नहीं करते हैं। अब तुक को नहीं करते हैं तो ऐसा का ऐसा ही रहेगा। अब यहां पर कौन सा सूत्र प्राप्त है? स्तोश्चुनाश्चुः शवर्ग, माने शकार के योग में तवर्ग को चवर्ग हो जाता है, तो इसका चवर्ग का पांचवा कौन सा होगा यहां पर? इया। तो क्या बन गया जी? सं और शंभु। तो आपके ये कितने उदाहरण बन गए देखिएगा, पहला उदाहरण एक, दूसरा उदाहरण दो, तीसरा उदाहरण और चौथा उदाहरण। पहला उदाहरण, दूसरा उदाहरण, तीसरा उदाहरण, चौथा उदाहरण बन गए चार जी। कोई परेशानी तो नहीं है। बस ये व्याकरण ऐसी बुद्धि खोलेगा आपकी, <laughs> खूब घुमाएगा फिर आएगा, बस फिर आपकी बुद्धि तार्किक बन जाएगी। तो ये शीतुक सूत्र को हमने आराम से विस्तार रूप से पढ़ लिया। चलिएगा अब इस सूत्र को यहीं विराम देते हैं। इस कक्षा को अब हम यहीं विराम देते हैं। आगामी कक्षा में फिर हम और नया सूत्र लेकर के आपके समक्ष उपस्थित होंगे आचार्य वरदराज महाराज जी के अनुसार। अस्तु सर्वेभ्यो नमो नमः।